इन द गिवन फिगर, ये फिगर आपको गिवन है, angle A C B, A C B, मैं इसको शेड करता हूँ अलग कलर से, this blue colour, this angle A C B is equal to angle C D A, C D A, this angle, ठीक है, ये दोनों इक्वल है। तो ए सी अगर आपको 8 दे रखा है, ए डी आपको 3 दे रखा है, तो BD बताइए, BD यानी ये, ये आपको एक्स लेट से एक्स है, ये, ये आपको निकालना है। अब देखिए यहाँ पे एंगल इक्वल है तो हो सकता है ये सिमिलरिटी ऑफ ट्रायंगल से हो, तो देख लेते हैं। देखिए एक तो 8 सेंटीमीटर यहाँ पे है, 3 सेंटीमीटर यहाँ पे, तो हो सकता है ट्रायंगल ए डी सी इन्वॉल्व हो, ठीक है, ट्रायंगल ए डी सी इन्वॉल्व है। और एक देखिए ये वाला है साइड, एक ये वाली साइड भी है और ये वाली, इसमें ये पूछिए और ये गिवन है, मतलब हो सकता है बिगर ट्रायंगल भी इन्वॉल्व है। तो एक बार ये भी कंसीडर कर लेते हैं। मैं वापस इसलिए बना रहा हूँ ताकि आप इजीली समझ सकें, ठीक है। देखिए ये, अब देखिए इसमें क्या कॉमन लग रहा है आपको, जैसा कि हमने अभी बनाया था, ये जो है ब्लू कलर से एंगल और ये जो एंगल है ये गिवन है, इक्वल है। और क्या दिख रहा है, दोनों में एंगल ए इक्वल दिख रहा है आपको, ठीक है, बहुत ही सिंपल है। तो आप देख रहे हैं कि दो ट्रायंगल में अगर कोई भी दो कॉरस्पॉन्डिंग वर्टिसेस के एंगल इक्वल है तो क्या होता है, वो सिमिलर हो जाता है। तो we can say, we can say that first triangle is similar to another triangle by A A similarity rule. अब देखिए आप सोच रहे होंगे कि नाम क्यों नहीं लिखा आपके सामने, यहाँ पे वन टू वन कॉरेस्पॉन्डेंस का बहुत ज़्यादा ध्यान रखना चाहिए, तभी आपसे ट्रायंगल वाले चैप्टर हो पाएंगे, नहीं तो इसमें प्रॉब्लम आएगी, ठीक है। इसका क्या मतलब हुआ, मैं यहाँ पे आपको समझा दे रहा हूँ। एंगल ए पे जो एंगल बन रहा है वो यहाँ पे एंगल ए पे बन रहा है, ठीक है, इधर ही बताना पड़ेगा, इसके नीचे बताता हूँ मैं, इसको मिटा देता हूँ। देखिए लेफ्ट हैंड साइड में इस ट्रायंगल का लिखूंगा और ब्लू वाले में इस ट्रायंगल का लिखूंगा, ठीक है। इस ट्रायंगल का एंगल ए वर्टेक्स पे जो बन रहा है एंगल और यहाँ पे भी ए से बन रहा है, therefore A corresponds to this A. उसके बाद यहाँ पे डी पे जो एंगल बन रहा है और यहाँ पे सी पे जो एंगल बन रहा है वो सेम है, यानी ये इसका ट्रायंगल का डी, इसका ट्रायंगल का सी कॉरेस्पॉन्डेंस है। उसके बाद बचा हुआ क्या है सी, और इसका बचा है एंगल बी, इस तरीके से होता है। सो, अगर हम इसमें लेना लिखना चाहेंगे ट्रायंगल ए डी सी, अगर हम इसमें लिखना चाहेंगे नाम ट्रायंगल, जस्ट अ मिनट, अगर हम इसमें लिखना चाह रहे हैं लेफ्ट हैंड साइड वाले ट्रायंगल का नाम हम लिखना चाहते हैं ट्रायंगल ए डी सी, तो हमने पहले ये लिखा, फिर ये लिखा, फिर ये लिखा, तो यहाँ पे भी पहले ये, फिर ये, फिर ये, ऐसे आएगा। तो यहाँ पे भी क्या आएगा नाम, ए फिर सी फिर बी। क्यों? Because A corresponds to this, D पे जो एंगल बन रहा है वो इसके कॉरस्पॉन्डिंग है, इस पे जो सी बन पे एंगल बन रहा है वो इसके बराबर होगा, ठीक है। तो ये जो सीक्वेंस है लिखने का, जो सीक्वेंस है, ऑर्डर है, क्रम है, ये आपको बहुत ज़्यादा ध्यान रखने की ज़रूरत है। तो ये है by A A similarity criteria, ठीक है। अब हम आगे बढ़ते हैं। अब देखिए इसमें कौन कौन से डायमेंशन गिवन है? इस ट्रायंगल का एट, इस ट्रायंगल का थ्री, इस ट्रायंगल का एट और इस ट्रायंगल का ये ए बी। ए बी क्या है भाई? A D plus D B, यानी थ्री प्लस एक्स, तो थ्री प्लस एक्स लिख देते हैं, ठीक है। तो ये ऑब्वियसली ये सिमिलर होंगे, तो ए सी दोनों में आ रहा है, ठीक है। मैं थोड़ा सा क्लियर कर देता हूँ यहाँ पे। देखिए करने का तरीका समझिए, इस ट्रायंगल में भी ए सी आ रहा है, इस ट्रायंगल में भी ए सी आ रहा है, तो इस ट्रायंगल में ए सी आएगा तो ये पहले और आखिरी ये दो हमें वर्टिसेस लेने हैं, तो यहाँ पे भी पहला और आखिरी वाला लेना पड़ेगा, यही सिमिलर होता है। कहने का मतलब है हम लिखेंगे ए सी अपॉन इसका वाला ए सी अपॉन इसका वाला A B should be equal to, अब हमें एक और ए सी चाहिए, है ना, अब हमें एक और ए सी चाहिए, तो इसका ए सी कहाँ है? पहले दो वर्टिसेस, तो इसका भी पहले दो वर्टिसेस लेंगे इस तरीके से। और ऊपर कौन सा लिख रहे हैं? इस ट्रायंगल का, तो ऊपर इस ट्रायंगल का ही आएगा, तो ए डी लिखेंगे, तो इसका कौन सा आएगा? ए सी। बस अब इसको सॉल्व कर लीजिए। अब क्रॉस मल्टीप्लाई करेंगे, A C into A C, A C square and A B into A D is equal to A B into A D. तो ए सी क्या है? ये देखिए एट है, एट का square sixty four, A B, A B की क्या वैल्यू है? थ्री प्लस एक्स, और ए डी की क्या वैल्यू है? ए डी है थ्री, ठीक है। तो इसको थोड़ा सा सॉल्व कर लेते हैं। Sixty four equal to nine plus three x, three x equal to sixty four minus nine fifty five, और x equal to fifty five by three. Option है क्या ये? ये देखिए आ गया, इसको फर्दर सॉल्व करने की ज़रूरत है ही नहीं। फिफ्टी फाइव बाय थ्री, ये देखिए ये आ गया, ठीक है, इजी है।